यह question अंकिता के द्वारा पूछा गया है find the largest number which divides 615 and 963 living remainder 6 in each case क्या करना है दोनों नंबर को बताना है कि यह दोनों नंबर कौन सा नंबर से divide होगा कि दोनों ही नंबर से 6 जो है remainder में बच जाए ठीक है एक ऐसा नंबर जो दोनों को divide करने पर 6 remainder बच जाए ठीक है तो हम लोग इस नंबर को कैसे निकालेंगे सबसे पहले 6157 को remainder चाहिए 6 तो इसको minus कर देंगे कितना आ जागा यहाँ पर 609 आ जागा और वैसे ही similarly 963 को भी हम 6 minus कर लेंगे ताकि इसका remainder पता चल जाए तो यह होगा 957 ठीक है अब इस दोनों का हम लोग HCF निकाल लेंगे तो 609 का HCF निकालने के लिए LCM लेंगे 2, 3 से जाएगा 3, 2 जा 6, 0, 3, 3 जा 9 ठीक है अभी यह जाएगा 7 से चला जाएगा ठीक है तो 7, 2 जा 14, 7, 2 जा 14 और यहां 6 बचेगा 7, 9 जा 63 ठीक है वैसे 957 का भी हम लोग HCM ले लेंगे तो यह 3 से जाएगा 3, 3 जा 9 और यहां 3, 1 जा 3, 3 9 जा 27 ठीक है अभी यह 3, 1, 9 है यह जाएगा 11 से चले जाएगा 11, 2 जा 22, 9 रिमेंडर 9 बार में 99 ठीक है तो यह 29, 29 जाना हो गया तो इसका HCF of 609 and 957 इस दोनों का HCF क्या हो जाएगा 3 into ठीक है इसको हम लोग लिखेंगे ए एक बाद 609 का लिख लेते हैं 3 into 7 into 29 और 957 का 3 into 11 into 29 है तो जो दोनों में रहता है उसको हम लोग HCF में काउंट करते हैं तो 3 दोनों में हैं तो 3 लिख लेंगे और 29 दोनों में हैं तो 29 भी लिख लेंगे ठीक है तो HCF आ जागा 3 into 29 equals to 87 ठीक है धेरफोर the largest number the largest number number which divide which divide 615 and 963 living remainder remainder 6 in each case in each case is 87 answer 10 10 10 10